दोस्तों नमस्कार, आईटीआई कोर्स यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों अभी जो कल ही सेकंड ईयर के एग्जाम हुए हैं CBT Exam paper, उसमें से जितने क्वेश्चन आए थे उन्हीं क्वेश्चन के बताएंगे कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आ रहे हैं, क्वेश्चन का लेवल क्या है और आप लोग पढ़ाई कितना किए हैं, देख लेना ज़रूर। इसमें से बेस्ट क्वेश्चन बताएंगे जो कल क्वेश्चन पूछे गए थे workshop calculation second year CBT exam paper में, उसी का पेपर है। अब बताएंगे आंसर सहित आपको कौन सा आंसर सही होगा। दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों तक शेयर जरूर करना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर एक पर। क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है घर्षण का नियम कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर होगा ए नंबर सही होगा। घर्षण बल संपर्क सतहों के क्षेत्रफल और आकार में स्वतंत्र होता है, घर्षण का नियम। सेकंड नंबर क्वेश्चन ये है, गतिमान वस्तु के विरुद्ध घर्षण बल की दिशा क्या है? जो गतिमान वस्तु है, जो घर्षण बल के विरुद्ध बल की दिशा है, इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, वस्तु के विपरीत। अगला क्वेश्चन, संपर्क सतहों के बीच अभिलक अभिलंब प्रतिक्रिया के लिए कौन सा बल सीधे अनुपातिक है? इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, घर्षण बल। अभिलंब प्रतिक्रिया के लिए हमारा घर्षण बल ही सीधे अनुपातिक होता है, डायरेक्शनली प्रोपोर्शनल। अगला क्वेश्चन, यदि वाहन सड़कों पर चलने में सक्षम है तो निम्नलिखित में से कौन पहियों और सड़कों के बीच में कार्य करता है? जो हमारे वाहन चलते हैं गाड़ी रोड पर, पहियों और सड़क के बीच जो संपर्क होता है उस संपर्क को पूछ रहा है तो उसका होगा घर्षण यानी friction. Right answer A number. अगला क्वेश्चन, उपयोगी घर्षण कौन सा है? यूजफुल फ्रिक्शन कौन सा है? इसका जो राइट आंसर होगा डी नंबर होगा, ब्रेक शू लाइनिंग। हमारा जो उपयोगी घर्षण है, तो जो गाड़ियों में ब्रेक शू यूज किए जाते हैं लाइनिंग, वही हमारा उपयोगी घर्षण है, उस घर्षण को हम लोग यूज कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेकार घर्षण कौन सा है? वो तो यूजफुल घर्षण था। वेस्टफुल जो फ्रिक्शन होता है, वेस्टफुल घर्षण ये है रियल एक्सल गियर, जो हमारे एक्सल और गियर घूमते हैं उसके कारण जो घर्षण होता है वो हमारे यूज के घर्षण नहीं होते, वेस्टफुल घर्षण होते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा घर्षण बल पर निर्भर करता है? ऐसा कौन सा जो घर्षण बल पर निर्भर करता है? इसका राइट आंसर आ जाएगा बी नंबर, संपर्क सतहों। अगला क्वेश्चन, घर्षण गुणांक कैसे व्यक्त किया जाता है? जो घर्षण गुणांक होता है उसको कैसे हम लोग व्यक्त करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यह घर्षण बल और अभिलंब प्रक्रिया के बीच का अनुपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, घर्षण गुणांक ज्ञात करने का सूत्र क्या है? जो हमारे घर्षण गुणांक होता है उसको जो फार्मूला होता है ये डी नंबर होगा, म्यू बराबर एफ बटे डब्ल्यू, घर्षण गुणांक का सूत्र ज्ञात करने के लिए। टेंथ नंबर है, घर्षण गुणांक को दर्शाने के लिए किस प्रतीक का प्रयोग किया जाता है? जो हमारा घर्षण गुणांक होता है उसे म्यू से प्रतीक करते हैं, म्यू से। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो वस्तुएं विरामावस्था में संपर्क में हैं तो किस प्रकार का घर्षण कहलाता है? दो वस्तुएं जब विरामावस्था में घर्षण पे हैं तो उस टाइम पे इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, स्थैतिक घर्षण यानी स्टैटिक फ्रिक्शन। जब दो वस्तुएं विरामावस्था में संपर्क में होती हैं तो उस टाइम पे स्टैटिक फ्रिक्शन होता है यानी स्थैतिक घर्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही कथन कौन सा है? इसमें आप चार ऑप्शन दे रहे हैं, इसमें से आपको सही पढ़ना है। इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, फिसलने वाला घर्षण हमेशा सीमांत घर्षण से कम होता है। जो हमारा फिसलता है घर्षण, वो घर्षण हमेशा जो सीमांत घर्षण से कम ही होता है। अगला क्वेश्चन, यदि वस्तु समतल पर ऊपर की ओर है तो बल ज्ञात करने का सूत्र, यदि जो हमारे वस्तु है समतल की ओर ऊपर की ओर है तो जो हमारा फोर्स है, फोर्स, फोर्स ज्ञात करना है। अब इसमें ऑप्शन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कोण को घर्षण कोण कहा जाता है? ऐसा कौन सा कोण है जिसे घर्षण कोण कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर आएगा बी नंबर आएगा, angle R O S. Next question, यदि घर्षण कोण क्यू है तो घर्षण का गुणांक क्या होता है? घर्षण कोण क्यू है तो जो घर्षण का गुणांक होगा टेन फाई राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है सत्रह नंबर, स्नेहक का उद्देश्य क्या है? जो हम लोग स्नेहक यूज करते हैं उसका उद्देश्य क्या है? घर्षण को कम करने के लिए ही हम लोग स्नेहक यानी ऑयल का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक फीड स्नेहक प्रणाली में किस प्रकार के स्नेहक का उपयोग किया जाता है? जो विक फीड स्नेहक होता है, इसका जो राइट आंसर आएगा सी नंबर आएगा, ए नंबर आएगा lube oil, lubricate oil. Next question, next question है, इसके चारों ओर लगातार लूब ऑयल छिड़कने के लिए रिंग आयलर के साथ कौन सी स्नेहक प्रणाली प्रदान की जाती है? इसका राइट आंसर आएगा C number, supply feed system, supplied feed system. बीसवां नंबर क्वेश्चन दिख नहीं रहा है अभी, आप लोग उन्नीस क्वेश्चन देख लेना, इसमें से आगे के अगले वीडियो में बता दिया जाएगा।